rajesh khanna अपने जमाने के सुपरस्टार थे। जैसे ही सेट पर जाते थे, इज्जत बहुत मिलती थी। ना प्रोड्यूसर की पूछने की हिम्मत होती थी कि लेट क्यों आ रहे हो, और कभी किसी से मजाक भी करते थे तो रिप्लाई में कोई जवाब देने की हिम्मत नहीं करता था। लेकिन rajesh khanna की मजाक उन पर तब भारी पड़ गई जब रिप्लाई में उनकी को एक्ट्रेस ने उनसे ऐसी मजाक कर ली कि उसके बाद rajesh khanna नाराज भी हुए और चुप भी हो गए। आज कब की और कैसे में मैं आपको उसी को एक्ट्रेस की उस मजाक के बारे में बताऊंगी जिसने rajesh khanna की बोलती बंद कर दी थी। ये एक्ट्रेस थी Moushumi Chatterjee. Moushumi Chatterjee Bollywood इंडस्ट्री में अच्छी खासी एक्टिव रही है और उन्होंने रोटी कपड़ा और मकान, Anuraag जैसी फिल्मों में काम किया है। Moushumi Chatterjee ने बताया कि एक टाइम पर जब वो rajesh khanna के साथ काम कर रही थी और उस वक्त तक वो माँ बन चुकी थी, क्योंकि Moushumi Chatterjee ने 15 साल की उम्र में शादी कर ली थी और वो माँ भी जल्दी बन गई थी। तब rajesh khanna ने Moushumi Chatterjee से पूछा कि ये जो तुम्हारे बच्चे हैं ये तुम्हें तुम्हारे पति जयंता मुखर्जी से है या vinod mehra से है। एक्चुअली उन दिनों Moushumi Chatterjee vinod mehra के साथ फिल्में भी कर रही थी और दोनों के affairs की खबरें भी आई थी और rajesh khanna ने उन्हीं बातों को लेकर मौसमी के साथ मजाक कर दिया। अगर कोई और एक्ट्रेस होती तो शायद वो जवाब देने की हिम्मत नहीं करती, लेकिन Moushumi Chatterjee शुरू से ही एक बोल्ड एक्ट्रेस रही है और वो किसी का भी सुनकर लेती नहीं। यही कारण है कि उन्होंने वहीं के वहीं rajesh khanna को ऐसी बात कह दी जो डायरेक्ट उनके दिल पर जा लगी। Moushumi Chatterjee ने रिप्लाई में rajesh khanna को जवाब दिया कि तुम्हारी जो बेटियां हैं ट्विंकल खन्ना और रिंकी खन्ना, उनके बाप तुम हो या ऋषि कपूर है। आपको बता दें कि डिम्पल कपाड़िया का एक टाइम पर ऋषि कपूर के साथ नाम जुड़ा था और अफेयर की भी खबरें थी और इसी बात का ताना तब Moushumi Chatterjee ने rajesh khanna को दिया था, जिसके बाद rajesh khanna ने चुप्पी भी साध ली और आगे चलकर उन्होंने कभी भी Moushumi Chatterjee से इस तरह की मजाक नहीं की। यह खुलासा Moushumi Chatterjee ने रिसेंटली किया। उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि अब rajesh khanna नहीं है तो अब ये बात लोगों के बीच बताई जा सकती है, इसीलिए उन्होंने ये बात बताई। हालांकि बाद में उन्होंने कहा कि वो एक अच्छे आदमी थे, एक अच्छे को एक्टर थे, लेकिन हाँ, ये किस्सा उन्हें rajesh khanna का हमेशा याद रहेगा।